हाँ, वेल्कम टू एजिन प्राइबल इप्टेट, आज की इस क्लास में हम ABB PLC के अंदर एक इन्पुट इंस्ट्रक्शन नॉर्मली ओपिन कॉन्टेक्ट और एक आउट्पुट इंस्ट्रक्शन आउट्पुट कॉईल को डिस्क्स करेंगे, तो आए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, ABB Automation Builder को डवल क्लिक करके, सौफ्टर को उपिन करेंगे ABB PLC की प्रोग्रामिंग करने के लिए, Automation Builder उपिन हो चुका है अब यहाँ पर हम एक New Project क्रियेट करेंगे New Project क्रियेट करने के लिए, या तो हम यहाँ से New Project क्लिक कर दें या फिर यहाँ से हम New Project क्रियेट कर सकते हैं मैं माल लीजे यहाँ से New Project पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद AC 500 प्रोग्रामिंग करेंगे और यहाँ प्रोग्रामिंग का कोई नाम दे देंगे माल लीजे मैं ABB PLC Underscore P101 नाम दे देता हूँ उसके बाद OK करेंगे तो यह यहाँ पर एक प्रोजेक्ट ABB PLC Underscore P101 नाम से बन गया है अब इसके अंदर हमें Next Step आता है कि कंट्रोलर को सेलेक्ट करना क्यूंकि हमें किसी भी कंट्रोलर के लिए अगर प्रोग्रामिंग बनानी है तो हमें पहले कंट्रोलर का सेलेक्ट करना होता है तो सबसे पहले मैं एक कंट्रोलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ माल लीजिए मैं AC500 PM564 ETH इस PLC को सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद Add PLC पर क्लिक कर देंगे PM564 ETH नम की PLC इसके अंदर Add हो गई है और उसके अंदर 6DI, 6DO, 2AI and 1AO यह इतने आयूस होते हैं तो यह यहाँ पर कंट्रोलर Add हो गया है अब सबसे पहले हम इसके अंदर IOM symbol assign कर देंगे इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यह IOM mapping के अंदर लेके आया है यहाँ पर यह DI और AI और DO और AO इसके अंदर हमारे पास 6DI थे जैसे DI 0 से लेकर के DI 5 अगर इसका नाम आप देना चाहते हो तो कुछ नाम भी दे सकते हैं जैसे मैं माली जीए DI 0, DI 1, DI 2, DI 3 इस तरह के इसके नाम दे देता हूं तो यह 0 से लेकर के 5 यह यह 6DI हो गए और 2 AI हैं तो इनका नाम दे देते हैं AI 0 और AI 1 यह हो गए अब इसके बाद आउटपुट के आते हैं तो आउटपुट में भी 6 DO हैं और 1 AO है तो यहां पर हम दे सकते हैं नाम DO 0, DO 1, DO 2, DO 3, DO 4, DO 5 इस तरह से यह 5 DO हो गए और 1 AO है तो यहां पर इसका नाम AO 0 देता है तो इस तरह से इसके नाम हमने यहां पर मैप कर दिये यानि कि हमारे इंपूट आउटपूट मैपिंग हो गई है अब हम चलेंगे इसकी प्रोग्रामिंग करेंगे तो प्रोग्रामिंग करने के लिए हम इस एप्लिकेशन पर डवल क्लिक करेंगे 4DS नाम का software यहां पर उप नोगया है यहां पर हम प्रोग्राम फाइल बनाते हैं जैसे यह एक program बन गई है अब सकते हैं तो यहां से राइट किलिक करेंगे add object में जाएंगे और यहां पर हम कोई नाम दे देंगे जैसे माली जी मैं कोई नाम दे देता हूँ logic बन या program बन ऐसे हम डाल सकते हैं माली जी मैं program बन डाल देता हूँ prog underscore one यह नाम दे देगे अब यह किसमें बनाना चाहते हैं आप ladder में bd में sfc में st में cfc में उसमें आप बना सकते हैं मैं माली जी इसको ladder में कर लेता हूँ और ok करेंगे तो यह यहां पर हमारी ladder file open हो के आ गई है अब पहला काम हमारा यह होता है कि यह जो file जो हमने बनाई है program underscore one इसको man program के साथ connect करना हूँ तो क्या करेंगे right click करके इसको हम यहां से copy करेंगे और when program file के अंदर आएंगे और यहां पर इसको paste कर देंगे और bracket को open close कर देंगे तो हमारी यह जो file है program one की यह file हमारी इसके साथ connect हो जाएगे इसको एक बार save कर देंगे इसको close कर देंगे अब हम इस program file में आज के topic को discuss करेंगे आज के topic बहुत ही short topic है letter language के अंदर एक input instruction normally open contact और एक output instruction coil जैसे कि आप यहां पर देखा रहे हैं यहां पर कुछ input instruction है यह input instruction है जिसके अंदर एक NO है इसे NO contact बोलते हैं इसे NC contact बोलते हैं इस तरह के यहां पर contact दिये हैं उसके बाद एक coil है यहां पर coil है और एक set coil है और एक reset coil है तो इस तरह से यह कुछ basic instruction यहां पर दिये हैं यह input instruction है और यह output instruction है और बाकी instruction भी हैं जो कि हम आगे की class में यह की करके इस्तिमाल करके इसको सीखेंगे इसको हम network भी बोलते हैं और रंग भी बोलते हैं अगर हमें next network को insert करना है तो हम यहां से insert कर सकते हैं पहले करना है यह बाद में करना है उसको हम कर सकते हैं तो इस रंग में हम यहां पर इस रंग को select करके एक no contact पर click करेंगे तो यह यह no contact आ गया और यहां select करेंगे एक बार और output coil को ले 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 तो यह output coil हो गए तो यह input contact हो गया और एक output coil हो गए यह जो contact है यह coil है यह अभी instruction है blank instruction है इसके उपर हमें एक variable assign करना होता है जब तक हम इसके साथ variable assign नहीं करेंगे तो यह work नहीं करेंगे तो इसके साथ एक variable assign कर देते हैं variable मान लीजिए मैं कोई नाम दे देता हूँ पीवी बन नाम दे देता हूँ पीवी अंडर स्कूर बन कुछ भी नाम दे सकते हैं बूल टाइप भी बना देंगे तो यह हमने यहां पर बूल टाइप बना दिया एक टैप ऐसे ही हम एक यहां प का एक variable को assign कर दिया और जो output coil है उसके साथ लेंप बन नाम का variable assign कर दिया तो यह तो हमने इसका variable assignment का काम हो गया अब इसका next काम आता है कि यह काम कैसे करते हैं तो यह NO जो काम कैसे करता है NO ऐसे काम करता है कि जब इसके variable की value बन होगी तो इसका path connect हो जाएगा और अगर इसके variable की value 0 होती है तो ये path यहां से disconnect रखेगा तो अगर PV1 की value बन हो जाती है तो ये L जो lamp है lamp 1 ये हमारा true हो जाएगा यानि कि ये lamp हमारा own हो जाएगा और अगर PV1 की variable की value यहां पर 0 होती है तो ये lamp 1 वो off रहेगा तो ये एक example है इसी तरह से एक और example ले लेते हैं माली जी मैं एक network add करता हूँ माली जी एक दो no ले ले लेते हैं यहां पर हम माली जी semi tag दे लेते हैं PV1 PV1 और दूसरा tag हम दे लेते हैं PV अंडर स्कोर 2 तो ये अभी create नहीं है इसको create करना पड़ा ये create हो गया और एक coil ले ले लेते हैं अब इसको माली जी मैं lamp 2 डाल देता हूँ create कर देंगे ये lamp 2 हो गया अब पहले case में तो ये था कि एक PV1 की value अगर true हो जाएगी तो ये lamp 1 ओन जाएगी लेकिन दूसरी case में क्या है जब PV1 की value अगर true होगी तो ये lamp 1 नहीं होगा उसके साथ साथ PV2 की भी value हमें on करने पड़ेगी यानि कि PV बन की भी on होनी चाहिए साथी साथ PV2 की भी value बन होनी चाहिए तभी ये lamp 2 ओन होगा एक case और ले लेते हैं इसके लिए एक बार network को add करेंगे और यहाँ पर एक ले लेते हैं यानि कि अब हमारे पास दो हैं PV1 और PV2 अगर कोई सी भी एक PV1 की value true हो जाए या फिर PV2 की value true हो जाए तो हमारे lamp 1 हो जाए तो एक तीसरा case बना लेते हैं उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा एक no contact यहाँ लेंगे मा लेजी इसका नाम हमने PV1 दे दिया PV1 दे दिया अब उसके बाद इसको select करेंगे और एक branch लेंगे branch यह branch आगे और यहाँ पर हम PV2 दे देगे PV2 आगे यानि कि एक कोई सब पास PV1 वाला path true हो जाए या PV2 का path true हो जाए तो यह output जर्रेड हो जाएगा तो यहाँ पर एक हम output lamp को 3 ले लेते हैं इसको create कर देंगे तो इस तरह से हमने यहाँ पर तीन case बना दिये पहला case है कि अगर हमारी PV1 variable की value true हो जाएगी तो क्या होगा यह no contact पर लगा हुआ है तो no की property है कि जब यह इसके variable की value बन होती है तो यह path को connect कर देता है और अगर इसके variable की value false होती है तो यह path को disconnect रखता है इस तरह से हमने यहाँ पर तीन case बना लिये हैं इसको test करेंगे test करने के लिए एक बार इसको save करेंगे और अब simulation on करेंगे उसके बाद login करेंगे login करने से पहले यह अपने project को एक बार compile करेंगे और यह login होती है अब हम इसको एक बार run करेंगे यह run हो गया अब हम इसको check करेंगे चेक करने के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह no contact है यहाँ से यहाँ तक आप देख पा रहे हैं supply आई होई है यानि कि यह blue color का दिखा रहा है अब यहाँ से आगे जाने के लिए यह no contact है और PV1 की value है इसलिए यह आगे नहीं जा सकता तो अभी के case में अगर हम यह वाले PV1 की value पर true करेंगे तो lamp 1 हमारा on हो जाएगा उसके अलाबा एक lamp 3 भी on होगा ट्रू करते हैं तो lamp 1 और lamp 3 यह दो lamp on होने चाहिए lamp 2 आप नहीं होगा क्योंकि इसके साथ हमें PV2 की value को भी true करना पड़ेगा तो सबसे पहले हम इस case को check करेंगे और इस case को हम अभी ध्यान नहीं देंगे हम एक एक करके check करेंगे तो इसकी value को true करने के लिए इस पर double click कर देंगे double click करने के बाद इसको force on करेंगे तो जैसे हमने force किया तो lamp 1 यहां पर on हो गया और lamp 3 ओन हो गया क्योंकि यह इसके parallel में लगा हो तो यह की हमने यहां पर check कर लिया अब तो यह तो हमने यहां पर logic से इसको test कर लिया है अब अगर हमें इसको SCADA के साथ test करना है तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले इसको तो हम log out कर देंगे और visualization के अंदर आएंगे और यहां पर right click करके add object पर जाएंगे और यहां पर कोई नाम दे देगे मान लिजे मैं screen 1 नाम दे देता हूं screen underscore 1 यह नाम दे दिया है यह screen हमारे पास आगए अब इसके अंदर हमें कुछ DI, कुछ digital input और कुछ digital output बनाने होगे तो digital में हमारे PV1 और PV2 दो है और output में हमारे lamp 123 है तो सबसे पहले हम input की बना लेते हैं सबसे पहले हम यहां पर एक button लेंगे यहां पर drag and drop करेंगे और इसके अंदर इसका नाम दे देंगे मान लिजे नाम दे देता हूं PV underscore 1 यह नाम दे दिया और फिर इसके input में आएंगे और यहां पर हम toggle में आएंगे और F2 दवा देंगे F2 दवाते ही यह हमारे पास इसके variables आ गए हैं इसमें PV1 को select करेंगे तो यह PV1 का बन गया यह हमारा एक यहां पर बन गया तो एक बन गया और इसके बाद copy और paste करेंगे और यहां पर दूसरा डियाई बना देंगे तो यहां पर हम इसका नाम PV2 देंगे और इसके अंदर का variable भी हम change कर देंगे variable में जाएंगे sorry input में जाएंगे और PV1 की जगए PV2 कर देंगे और ok कर देंगे यह दो हमने यहां पर input बना लिए अब टीन हमें यहां पर lamp बनाने हैं तो lamp बनाने के लिए हम यहां पर ellipse लेंगे और इस पर double click करेंगे सबसे पहले इसका नाम दे देंगे माली जी lamp 1 है इसका नाम L1 दे देता हूं यह आ गया और इसके variable में जाएंगे और change color पर select करके F2 दबा देंगे और यहां पर lamp 1 को select करा देंगे अब color क्या देना है color के अंदर आएंगे जब हमारा lamp on नहीं है तब कौन सा color रखना है हमें red रखना है और जब on हो जाएगा तब कौन सा color देना है वह यहां पर दे देंगे और okay अब हमारा एक हमारा बन गया तो इसको हम copy और paste करेंगे और दूसरा बना देंगे यह हमारा lamp 2 हो गया इसका नाम हम दे देंगे और इसके variable में आएंगे इसको lamp 2 कर देंगे यह 2 हो गया और इसको एक बार copy और paste करेंगे और इसका lamp 3 नाम दे देंगे और इसके variable में भी lamp 3 का variable connect कर देंगे अब हमारे पास 3 lamp यहां पर बन गये हैं और 2 dii हमने यहां पर बना दिये हैं तो अब इसको हम चेक कर लेते हैं इसको चेक करने के लिए थोड़ा सा अरेंज करेंगे साइड वाई साइड कर लेंगे और इस skada की screen को हम यहां पर डालेंगे ताकि प्रोग्राम और skada दोनों हमें दिखते रहें और इसको एक बार save करेंगे login करेंगे और run करेंगे उसके बाद हम यहां से test करेंगे test करने के लिए सबसे पहले हम इस no contact को चेक करेंगे जैसे हम इस बटन पर क्लिक करेंगे इस pv1 नाम की tag की value 1 हो जाएगी और यहां पर भी true दिखाएगा यह पाथ हमारा यहां से connect हो गया तो यह हमारा lamp 3 भी यहां पर on हो गया और lamp 2 हमारा on नहीं हो आया क्योंकि इसके series में इसे हम series बोलते हैं यहनी की pv1 की value भी true होनी चाहिए और pv2 की value true होनी चाहिए तभी यह lamp 2 तभी ओन होगा क्योंकि यहां से तो path connect हो गया लेकिन यहां से अभी path disconnect है इसलिए यह lamp on नहीं हो अब अगर हम एक बार इस pv2 की value भी true कर देते हैं यहां पर अभी देख रहे हैं pv1 की value true है और pv2 की value false है एक बार pv2 की value को भी हम true करते हैं एक बार true किया जैसे कि आप देख पा रहे हैं य lamp 1,2,3 तीनो lamp यहां पर on हो गया और तीनो lamp यहां पर green देख रहे हैं इस गाड़ा के अंदर क्योंकि पहला pv1 true था तो pv1 true से सीधा ही यह lamp 1 connect है तो true हो गया और lamp 2 के अंदर यह दोनों true होंगे तभी true होगा अगर हम एक को किसी एक को off कर देते हैं अभी मालिए यह pv1 को ह हम आफ कर देंगे तो lamp 2 off हो जाएगा लेकि lamp 3 फिर भी on होगा क्योंकि उसको path यह वाला path हमको मिलता रहा है जैसे मालिए यह lamp 1 को हम अभी false कर देते हैं तो हमने false किया होगा lamp 1 भी off हो गया और lamp 2 भी off हो गया लेकि lamp 3 on हो गया क्योंकि lamp 3 कोईसा भी एक pv1 true होती है तो हमारा लेकिन lamp 1 हमारा तभी ओन होगा जब हमारी pv1 की value true होगी और lamp 2 हमारा तभी ओन होगा जब दोनों true हो जाएगे जब दोनों एक साथ true होगी तभी हमारा lamp 2 होगा और lamp 3 कोईसा भी एक ओन हो जाए तो ओन हो जाएगा तो आज क्लास में हमने एक input instruction no contact और एक output instruction output coil को डिसकस किय तो इस class बस इतना है thank you for watching this video अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो like करें share करें और अगर आपने अभी तक हमारी चनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें साथी साथ बैल आइकन को click कर लें ताकि हमारे latest video के update से आपको time से मिल सके हैं और अगर आपका कोई question है कोई doubt है तो नीचे comment box झूसर थैंक यू